इस वक्त बड़ी खबर आ रही है बिहार से। सिवान में पत्रकार हत्याकांड के आरोपी Mohammad Kaif उर्फ Bunty ने सरेंडर कर दिया है। ये वही आरोपी है जो रिहाई के वक्त शहाबुद्दीन के साथ दिखा था। इसी आरोपी की तस्वीर लालू यादव के बेटे और बिहार के मंत्री तेज प्रताप के साथ भी दिखी थी। Mohammad Kaif पर सिवान में हिंदुस्तान अखबार के पत्रकार राजदेव की हत्या का आरोप है। इसके घर की कुर्की भी की थी। कुछ वक्त पहले पुलिस ने ABP news संवाददाता प्रकाश कुमार हमारे साथ जुड़ गए हैं। प्रकाश, काफी वक्त तक फरार चलने के बाद, अपने ऊपर लगे आरोपों से इनकार करने के बाद अब Mohammad Kaif ने सरेंडर कर दिया है।
बिल्कुल, हालांकि ये जो सरेंडर इसने किया है ये रंगदारी के मामले में उसके ऊपर मुकदमा हुआ था सिवान के पुलिस ने, उसके सिलसिले में इसने सरेंडर किया है। लेकिन जो राजदेव पत्रकार हत्याकांड में इसके संदिग्ध होने की बात थी और साजिशकर्ता के रूप में इसे देखा गया था, तो उस मामले में भी अब पुलिस, जैसा कि एसपी का कहना है, सरेंडर करने के बाद हर मामले में पूछताछ करेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश आपका इस जानकारी के लिए। तो प्रकाश कुमार ये जानकारी देते हुए कि रंगदारी का एक मामला है जिसको लेकर के पुलिस घर भी पहुंची थी बाकायदा Mohammad Kaif उर्फ Bunty के। ये शहाबुद्दीन का शार्प शूटर है। आपको बता दें हत्या के बाद से Mohammad Kaif फरार चल रहा है। पत्रकार राजदेव रंजन की हत्या हुई थी। Mohammad Kaif पत्रकार राजदेव की हत्या का आरोपी, और ये आप तस्वीर वो देख रहे हैं जिस तस्वीर में शहाबुद्दीन की रिहाई के बाद उसके साथ दिखा था Mohammad Kaif, और तब हंगामा मच गया था कि आरोपी फरार कैसे चल रहा है जबकि वो शहाबुद्दीन के ठीक बगल में दिखाई दे रहा है। और फिर बिहार सरकार में मंत्री लालू यादव के बेटे तेज प्रताप के साथ Mohammad Kaif की तस्वीर सामने आई। इसके बाद बवाल और बढ़ा। हालांकि Mohammad Kaif पत्रकार राजदेव रंजन की हत्या के मामले में किसी भी भूमिका से इनकार करता आया है, लेकिन आज की ताजा जानकारी ये है कि Mohammad Kaif उर्फ Bunty ने सरेंडर कर दिया है। रंगदारी का एक मामला जिसमें पुलिस को तलाश थी, उसमें अब Mohammad Kaif ने सरेंडर कर दिया है। वक्त हुआ एक ब्रेक का, कुछ और खबरों के साथ फौरन हाजिर होंगे।